नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। लोकसभा चुनाव का बिगुल बज गया है, सरगर्मी बेहद तेज है और चुनाव प्रचार भी बहुत तेज हो गया है। अब जो दूसरे चरण का मतदान होना है पूर्णिया में होना है और पूर्णिया की सीट पर आप जानते हैं त्रिकोणीय मुकाबला है और पूर्णिया की सीट हॉट सीट बनी हुई है और क्यों बनी हुई है ये भी आप जानते हैं। पूर्णिया में pappu yadav निर्दलीय खड़े हैं, तीन बार सांसद रह चुके हैं पूर्णिया से और पूर्णिया में उनकी अच्छी खासी पैठ है। जब वो जेल में थे उस वक्त उनकी मां वहां से चुनाव लड़ी थी और डेढ़ लाख वोट उन्हें आए थे। तो पूर्णिया इस बार pappu yadav ने कह दिया था कि पूर्णिया से ही लड़ेंगे, कुछ भी हो जाए। और पूर्णिया को उन्होंने मां बताया था और कहा कि पूर्णिया छोड़कर नहीं जाऊंगा, मर जाऊंगा लेकिन पूर्णिया छोड़कर नहीं जाऊंगा। और pappu yadav निर्दलीय खड़े हैं। अब pappu yadav के साथ कितना गेम प्लान हुआ ये भी आप जानते हैं। और कल जिस तरीके से tejashwi yadav ने मंच से जो बयान दिया है उससे साफ ये साफ हो गया कि pappu yadav का गेम कैसे बिगाड़ा गया था और pappu yadav का पत्ता कैसे काटा गया था। pappu yadav पूर्णिया से लड़ना चाहते थे, पहले से ही प्लानिंग में थे वो और क्षेत्र में घूम रहे थे, जनसंपर्क कर रहे थे। लेकिन गठबंधन के तहत जो सीट आई वो कांग्रेस के पास नहीं आई और pappu yadav कांग्रेस में गए थे। पूर्णिया की सीट कांग्रेस के पास नहीं आई, आरजेडी ने अपने पास रखी वो सीट और जेडीयू को झटका देकर bima bharti जो आई थी उन्हें उन्होंने टिकट दे दिया। अब pappu yadav ने कहा कि मैं तो चुनाव लड़ूंगा ही, निर्दलीय उन्होंने पर्चा भर दिया। pappu yadav के निर्दलीय प्रत्याशी होने से नींद उड़ गई जदयू और आरजेडी की, लेकिन नुकसान ज्यादा आरजेडी का ही होता दिख रहा है, क्योंकि एक तो pappu yadav यादव समुदाय से हैं, दूसरे कि pappu yadav के साथ मुसलमान समुदाय के भी बहुत लोग जुड़ रहे हैं। तो आरजेडी का जो कोर वोट बैंक है वो मुस्लिम और यादवों का है और पूर्णिया में संख्या भी इन्हीं की ज्यादा है। तो pappu yadav ने एक तरह से कह दे कि आरजेडी का पूरा गेम ही बिगाड़ दिया। कल जिस तरीके से tejashwi yadav ने मंच से कहा कि आप या तो bima bharti को वोट दें या एनडीए को वोट दें, यानी एनडीए की जीत मंजूर है लेकिन pappu yadav किसी कीमत पर मंजूर नहीं है। लेकिन pappu yadav तो ठहरे pappu yadav, pappu yadav लगातार घूम रहे हैं और जीत का दावा कर रहे हैं और ऐसा दिख भी रहा है कि सीधी टक्कर उनकी Santosh Kushwaha से है। एनडीए के जो प्रत्याशी हैं Santosh Kushwaha, उनसे सीधी टक्कर है, bima bharti कहीं नजर नहीं आ रही और ये बात दिख भी रही है, चाहे bima bharti का चेहरा आप देख लें या फिर tejashwi yadav और आरजेडी के खेमे में आप देख सकते हैं। जितनी भीड़ pappu yadav के साथ है शायद उतनी भीड़ तेजस्वी के सभा में नहीं होती है और अमूमन जैसा tejashwi yadav के सभाओं में दूसरे जगहों पर भीड़ देखी जा रही है वैसी पूर्णिया में नहीं है। वजह है pappu yadav. और pappu yadav अब सिर्फ दोनों तरफ संभाल रहे हैं वो, एक तरफ आरजेडी को भी टैकल कर रहे हैं और एनडीए को भी। अब अभी जो उन्होंने हालिया ट्वीट किया है उसमें उन्होंने बिना नाम लिए Santosh Kushwaha पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि पूर्णिया में बच्चा बच्चा जानता है अवैध शराब का सिंडिकेट कौन चलाता है। इस बार अवैध शराब का सिंडिकेट नहीं, सेवा का सिंडिकेट चलाने वाले को पूर्णिया अवसर देगी, सांसद बन सेवा करने की जिम्मेदारी देगी। इसके बाद उन्होंने एक और ट्वीट किया, उन्होंने लिखा, पूर्णिया मेरी मां है, उनका जबरदस्त स्नेह आशीर्वाद मिल रहा है, इससे चिढ़ो नहीं मेरे भाई। इसमें एक वीडियो उन्होंने शेयर किया है जिसमें कुछ युवा हैं, उनके समर्थक हैं और वो जबरदस्त उत्साह में दिख रहे हैं, नाच रहे हैं। पूर्णिया लोकसभा क्षेत्र का यह उमंग उत्साह उन्हें नकारा सांसद से मुक्ति दिलाकर रहेगा, pappu yadav ने लिखा है। साथ ही हनुमान जयंती है आज और हनुमान जयंती की शुभकामनाएं देकर pappu yadav ने एक तरीके से केंद्र की बीजेपी सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि हनुमान जी उनको सद्बुद्धि दें जो हिंदू मुसलमान के बीच जहर घोल चुनाव जीतना चाहते हैं, उन्हें भी सद्बुद्धि दें जो भीषण नफरत में आपा खो दे रहे हैं। हनुमान जी सबका करें कल्याण, जय हनुमान। तो pappu yadav लगातार हमलावर हैं और सक्रिय हैं, फील्ड में बैक फ्रंट फुट पर खेल रहे हैं, लेकिन नतीजा क्या आएगा ये भी पता चल ही जाएगा कुछ दिनों में। लेकिन जिस तरीके से pappu yadav चुनावी मैदान में हैं, पूर्णिया के मैदान में हैं, उससे आरजेडी और जेडीयू भारी टेंशन में है। देखिए पूर्णिया की जनता किसे जीत का सेहरा पहनाती है, pappu yadav को या फिर Santosh Kushwaha को या फिर Bima Bharti को। तमाम अपडेट्स देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।